साथियों बीते आथ वर्षों में हमने दिखाया है कि भारत अगर मिलकर कुछ करने की ठान ले तो वो पूरी दुनिया के लिए एक नई उमीद बन जाता है आज दुनिया सिर्फ एक बड़े कंजुमर मार्केट के रुप में ही नहीं बल्कि एक समर्थ गेम चेंजर क्रियेटिव इनोवेटिव इको सिस्थिम के रुप में आश्चा और अपेक्षाओं से हमारी तरफ आज दुनिया देख रही है दुनिया के एक बड़े हिस्से काओं बारत से समस्याओं के समयधान की अपेक्षाएं हैं यह इसलिए संभव हो पा रहा है क्योंकि बीते आठ सालों में हमने सामान्य भारतिये के विवेक पर भरोसा किया हमने जनता में ग्रोथ में हैं इल्टेलिजन पार्टिसिपंट्स के रूप में हैं प्रोस्षाइट किया हमें देश के जनता पर पुरा विश्वात रहा है कि जो भी टेकनलोजी सुसासन के लिए लाई जाएगी उसे देश की जनता स्विकार करेगी और सराहेगी इसी जनता स्वास का परणाम दुनिया के सर्वस्रेज डिजिटल ट्रांजेक्शन प्रेटफॉर्म यूपी आई यानि उनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के रूप में सबके सामने हैं आदूर सुदूर गाउं से लेकर शहरों के महलों में रेडी ठेवे पर भी दस बिस रुपिये से लेकर लाखों के ट्रांजेक्शन देश वासी इस पर आसानी से कर रहे हैं हमें भारत के युवाओं में इनोवेशन और एंटर्प्रिनेर्शिप को लेकर जो जिनून है उस पर भी बहुत अधिक विस्वास था देश के नव जबानों में छुपे इस जिनून को रास्ता देने के लिए स्टार्ट अप इंडिया गया है आज देश में लगभग सत्तर हजार स्टार्ट अप हैं और हर रोज इसमें दरजनों नए सदत से जुड़ रहे हैं